अप्षानु अप्षानु कितनों ने try किया है कभी नगभी meditation करने का सब ने try किया ए कितने लोग जुट बोल रहे हैं उपर रखो अच्या, Almost सब ने try किया है लेकिन उसके बाद में किसी को मुश्किल लगा होगा किसी को असान तो कितने लोगों को meditation करना सच बोलना यह नहीं कि यहाँ पर सिरफ बोलना है कि असान है कितने लोगों को अभी आज की रेट में मुश्किल लगता है मेडिटेशन करना कितने लोगों को असान लगता है असान मतलब कि वो एक गंडे तक बिना कुछ करें, यहाँ पर अराम से बैठ सकते हैं सोच लेना बिठा दूगा मैं बैठ सकते हो, आच्छा तो बहुत कम लोगों को असान लगता है, ज्याता लोगों को मुश्किल लगता है तो आज के इस सेशन का मकसद यह है कि मेडिटेशन को बिल्कुल आसान बना दिया जाए सिर्फ कुछ लोगों के लिए नहीं, सब के लिए पूरी दुनिया मेडिटेशन एक रास्ता है सिर्फ यह समझनेगा कि किस तरीके से इस पास को और फ्यूचर को छोड़ना है जिसकी पकड़ में अभी हम हैं और जब चाहें अपनी मर्जी से इसको पकड़ना है सबको पता है कि मेडिटेशन करना अच्छा होता है सबको पता है फिर उन क्यों नहीं करते हैं क्या वजय है कि हम मेडिटेशन नहीं करते बोर हो जाते है Let's give a big hand for this guy कितने लोगों को मेडिटेशन बोरिंग लगता है करना क्या कर रहे हैं एक दिन करा दो दिन करा बहुत अच्छा लगा लेगा उसके बाद में क्या कर रहे हैं यह भी कुछ करने वाला काम है जिसे जा बार जाओ खेलो कुदो खाओ पियो मस्तर रहो यह एक मित है कि मेडिटेशन बोरिंग है लेकिन इस मित के पीछे एक सचाई छुपी है कि मेडिटेशन करने के हजार रास्ते हैं उन रास्तों में से 99% बोरिंग है लेकिन 1% ऐसे भी है जो बिल्कुल भी बोरिंग नहीं है इंट्रेस्टिंग है एक्साइटिंग है, खेल है, मजा है, मस्ती है नशा नहीं कहूंगा उसको नशा तो ज़्यादा हो जाएगा तो अगर मेडिटेशन जो बोरिंग है, अभी आपने कहा किसी तरह से, वो इंटरस्टिंग हो जाए तो क्या होगा? मजा होगा मजा है मेडिटेशन का मतलब ये निया है, कि आदमी बेकार हो जाएगा ये लाश बंज जाए जाकर बैड जाएगा, ये नहीं है लोग इसका मतलब ये निगाल लेते हैं, क्योंकि कुछ बेवकूफ लोग जो मेडिटेशन को समजी नहीं पाए जिनको meditation से ही प्यार हो गया जबकि meditation इसलिए करी गई थी कि बागी सब चीजों से attachment छूटे उनकी सबसे attachment छूट गई पूरा संसार से, पूरी दुनिया से सबसे छूट गई meditation से attachment हो गई अब ऐसे आदमी का क्या एलाज है जब भी आपको कुछ करने से attachment हो गई या कुछ ना करने से attachment हो गई आप समझ जो आप गलत ट्रैक पर अब और कोई पॉइंट कोई रहे गया है कि क्यो नहीं करते हैं meditation अब सब की आदे बहुत खराब है जब तक do or die नहीं होता हम कोई भी काम नहीं करते कोई बड़ा इंसिटेंग उना से उसके मिखे वाट इस सेंग इस कि जब तक और यह बिल्कुल सच है कि जब तक कोई do or die situation नहीं होती जब तक कोई काम अर्जेंट नहीं हो जाता है तब तक हम इस काम को नहीं करते इंपोर्टेंट जो काम है करना जब तक हम उठा करके साइड में रखते है और जब तक वो अर्जेंट नहीं नहीं करते ऐसे होता है हर काम के अंदर तो अब मैं एक sense of urgency क्रियेट करता हूँ आपके अंदर आप जिंदगी में जो कुछ भी कर रहे हो जो कुछ भी वो क्यों कर रहे हो इस दुनिया की problem ही यही है कि वो यह समझ रहे है कि जब मुझे यह मिल जाएगा तो मुझे खुशी मिल जाएगी जब तक पैसा नहीं है तब तक पैसा ही problem है कि पैसा मिल जाएगा तो मुझे खुशी मिल जाएगी पैसा मिल गया उसके बाद में जब मैं इस पैसे से ये सब चीज़े बना लूँगा तो मुझे खुशी मिल जाएगी जब ये सब चीज़े बन गई अब क्या करूँ अब तो खाली हो गया अब मैं ये कर लूँगा तो मुझे खुशी मिल जाएगी ये भी कर लिया, अब क्या करूँ अभी भी खुशी नहीं मिल रही, अच्छा शायद मैं मेडिटेशन कर लूँगा, तो मुझे खुशी मिल जाएजी, मेडिटेशन भी कर ली, खुशी नहीं मिली, अब क्या करोगे, क्या करोगे, कुछ नहीं करना, खुशी यहीं है, कल में ह यही नहीं मैं खुश हो जाओंगा तो मुझे खुशी मिल जाएगी यह भी अपने हमें ट्रैप है मैं खुश हो जाओंगा तो मुझे खुशी मिल जाएगी खुश हो जाओंगा यहां है और खुशी यहां है अब मैं आपको सीधा पॉइंट पर आता हूँ बताता हूँ कि अब एग्जाक्ली आपको करना क्या है जो टेक्नीक है अब हम उसकी बात करते हैं आपको जो मिले है एर प्लग्स वो आपको लगाने है अभी इस समय अगर आप मुझे वीडियो में देख रहे हैं तो एर प्लग्स आपको किसी भी कैमिस शॉप में मिल जाएंगे अपने घर के पास में आप जाएंगे ये 15 रुपे के मिलते हैं विच यू किन बाइट फ्रॉम एनिवेर और ये बहुत जरूरी है इस मेडिटेशन को करने के लिए जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो क्यों है वो मैं भी आपको बताता हूँ लेकिन ये बहुत जरूरी है इस इन केस आपको ये कहीं नहीं मिलते वैसे तो मिल जाएंगे अगर कहीं नहीं मिलते तो आप इसकी जगह पर अपने मुबाइल के एरफोन्स लगा सकते हो लेकिन उससे जो नॉइस है वो पूरी तरीके से खतम नहीं होती शोर बंद नहीं होता और दूसरा आप कॉटन लगा सकते हो लेकिन उसकी भी इफेक्टिवनेस इतनी ज़्यादा नहीं है तो आइडली मैं सजेस्ट करूँआ कि आप इसको कहीं से भी परचेस कर सकते हैं एक पर दिखाएंगे में को कहा है वो यह है जो एक 3M कंपनी का है और ऐसी और भी कई कंपनी इसके आते हैं अब सबसे पहला स्टेप क्या है मेडिटेशन के अंदर की बैठना कैसे है अब इसमें वो बड़े-बड़े मित है ऐसे बैठो ऐसे बैठो वो अच्छा है वो बुरा है सब अच्छा है जब तक कि आपकी बैक सीधी है और चेर पे बैठकर के मेडिटेशन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है सीधा सा फंडा है कोई भी पोज अगर आपको अनकमफरटेबल लग रहा है उसमें भूल के भी मेडिटेशन मत करो व्यूंकि अगर आपको वो अनकमफरटेबल लगेगा तो आपका ध्यान दर्द की तरफ चला जाएगा तो आपको क्या गरना है कोई भी कमफरटेबल पोज चूस करना है अगर कुरसी पे आप बैठे हो, हलकासा आगे आजाओ, हलकासा ज्यादा भी नहीं, हलकासा आगे, तो बैक अपने आप सीधी हो जाएगा, गर्दन सीधी होनी चाहिए, ऐसे नी होनी चाहिए, ऐसे नी होनी चाहिए, ठीक है, हलकिसी टकडेन होनी चाहिए गर्दन, और जो आ यहां कुछ देखने की कोशिश कर रहे हो जैसे ही आप हलका सभी जोर लगाने लग जाओगे यहां पर दर्दोना शुरू हो जाएगा आप कुछ मत करो, आप उपर देखो के दर्दोगा नीचे देखो के आप को नीदा जेगी अब आगे भढ़ते हैं आप बैठ गए और सबसे पहले दस ब्रेथ लेनी है दस सांसे लेनी है गहरी जब भी आप सांस छोड़ोगे उसके साथ मैं 10 को जोड़ो फिर अगली सांस छोड़ी तो 9 को जोड़ो लेकिन मन में बोलना है मुह से नहीं बोलना मतलब कि अगर आपने ऐसे किया तो 10 और बोलना भी ऐसे हैं मन में तेज शीक करके नहीं जैसे बन में भी कई तरीके होते हैं बोलनेगे 10 9 अमरीश्पुरी की तरह नहीं बोलना आराम से जैसे कोई विस्पर कर रहा है आपके कानों में बहुत धेरे से अपने आपको बिल्कुल भी तीरे बोल रहे हो और जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं काउंटिंग में अपनी बोडी को माइन को रिलाक्स करते चले आप नोट करना किस तरीके से चीज़े रिलाक्स हो रहे है मालब अगेन करने की कोशिश नहीं करनी आटोमाटिकली वो चीज़ होती चली जाएंगी तो दस से आप गए नाइन पे नाइन हेट और जीरो तक जाना है जब तक आप जीरो पे जाएंगे आप देखेंगे आटोमाटिकली जो आपका माइंड है वो ब्लांक हो गया लेकिन यह एंड नहीं है मेडिटेशन करें आप सोचो बस यही था यार अब यहां से खेल शुरू होता है अब बड़े ध्यान से समझना जो चीज मैं बोलने वाला हूं इस दुनिया में दो तरह की आवाजे है एक वो जो बहार से आ रही है जैसे AC की आवाज आ रही है सबको भी मेरी आवाज आ रही है यहां पर भी हलका सा ठक ठक हुआ हाई सुनो बहार यहां पर कौन-कौन से आवाजे आ रही है अभी सबने बोला आवाज हुई यह बहार की आवाज है हमें पता है सबको बाहर की आवाज क्या है कुछ आवाजें हमारे अंदर है कुछ आवाजें हमारे अंदर है जिसमें से कुछ आवाजों को आप जानते हो और कुछ को नहीं जानते है उनको जानना है अंदर की आवाज कौन सी है कोई पताएगा एक्जाम्पल हाटबीट और अंदर की आवाज कौन सी है सांसों की आवाज ऐसे ही अंदर और भी बहुत सारी आवाजे हैं जिसके बारे में आपको पता ही नहीं वो आप पकड़ोगे कैसे जब आपने कान में लगा लिया और लगाने के बाद में भार से आवाज आनी बंद हो गई तो इसका मतलब कि जो भी आवाज आ रही है वो अंदर से आ रही है तो आटोमाटिकली आपका ध्यान उन आवाजों की तरफ चला जाएगा आपको लगाना ही नहीं पड़ेगा धीरे धीरे आपको दिल की धड़कन सुनाई देने लग जाएगी धीरे धीरे इन आवाजों के साथ में आप देखोगे पीछे से एक आवाज आ रही है इन आवाजों के पीछे पीछे मतलब ऐसे भूत नहीं है कोई इन आवाजों के पीछे एक और बारीक आवाज है मतलब आवाज धीरे-धीरे पतली होती चली जाएगी हमारा माइंड किस तरीकी से काम करता है जो सबसे भारी आवाज होती है उसको हम जल्दी सुन लेते हैं जो सबसे हल्की आवाज होती है वो खो जाती है वो खो जाती है इस नहीं है मैं बौल रहा था। ऐसा नहीं आप सुन नहीं रह थे आप सुन सकते थे। लेकिन हमारी हैभिट क्या है। हम पड़ी आवाजों को छोड़दे थे हैं हमारा ध्यान सिद्हा बड़ी आवाजों की तरफ चलाजाता है। इसमें आपको थोड़ा सब उल्टा करना है आपको क्या करना है पहले आपने ब्रेथ की आवाज को सुनना शुरू किया सुनते सुनते आपको इसके पीछे से इस ब्रेथ के पीछे से एक पतली सी आवाज सुनाई देगी वो पता है कैसी होगी हो सकता है किसी को जिंगूर की आवाज सुनाई दे जैसे कभी किसी के साथ में हुआ है कि हम कई किसी हिल स्टेशन पे गए और वहाँ पर लेटे होएं और एकदम से जिंगूर की आवाज आ रही है कान के अंदर सुना है या दिवाली के टाइम पे बम फट जाता है हमारे कान के पास में तो क्या होता है किसी को हो सकता है पानी गिरने की आवाजे आए जरने की आवाजे आए किसी को हवा की आवाज आए किसी को शंक की आवाज आए ऐसा लगए है कान के अंदर कहीं पर शंक बज रहा है अब ये आप नहीं भी चाहोगे अब देखो meditation में और इसमें क्या फर्क है अब तक की आपने जितनी meditation करेगी और उसमे वहाँ आपको अपने ध्यान को लगाना पड़ रहा था ध्यान से समझना इस पॉइंट को बहुत माइनर सा फर्क है लेकिन ही major difference लेकर आने वाला है और सब meditation techniques में आपको अपने ध्यान को कहीं लगाना पड़ता है और ध्यान बार बार भागता है कभी thoughts की तरफ, कभी आवाज की तरफ, कभी यहां, कभी वहां, कभी वहां, कभी वहां होता है meditation कर रहे होते हैं, एक दम से आवाज आती हो अधर से अरे भाई, खाने में क्या बना है तारी meditation भंग, गई ऐसे होता है क्योंकि आप ध्यान को वहां रोकने की कोशिश कर रहे हो और ध्यान को रोकना, जब तक कि आप पूरे तरीके से नहीं समझ जाते हैं कि ध्यान है क्या रोकना is next to impossible आपके लिए तो ध्यान को रोकना नहीं है, बाकी जगे पे आप ध्यान को यहान रोकने की कोशिश कर रहे हो, यहान पर ध्यान अटोमाटिकली एकदम रुख जाएगा एकदम स्थेर हो जाएगा कि यह क्या हो रहा है, यह क्या आ रही है एकदम से एक आवाज आएगी, आप कोगे यह क्या है, आप नहीं भी सुनना चाओगे आपको ध्यान बार-बार उसकी तरफ जाएगा आपको ध्यान आटोमाटिकली सेंटर में आ जाएगा और आप देखने लग जाओगा इसको आपको कुछ नहीं समझ आएगा यह क्या हो रहा है देखो कभी भी नोट करना कि जैसे ही हमको कोई चीज नहीं समझ आ रही होती तो हमारा ध्यान प्रेजन मुमेंट में होता है जब तक हमारे लिए कोई भी चीज नहीं होती है हमारा ध्यान प्रेजन मुमेंट में होता है आप किसी नहीं जगे पर जाओ पहली बार किसी hill station पर जाओ तो क्या होगा आपका ध्यान पूरे तरीके से वहाँ पर है आप चीजों को अब्जर्ब कर रहे हो ऐसे होता है एक एक चीज को देख रहे हो बड़े जान से अरे ये क्या है अरे वो क्या है वहाँ दूसरी बार जाओ क्या होगा तीसरी बार जाओ क्या होगा पांची बार जाओ क्या होगा आप वहाँ बैठे होगे लेकिन अपने काम कर रहे होगे माइंड के अंदर अपने काम के बारे में सोच रहे होगे आफिस के बारे में सोच रहे होगे ऐसे होता है हर एक चीज के अंदर ऐसे होता है अगर आप जहान से उसको observe करने की कोशिश करोगे कि जब भी कोई चीज ऐसी होती है जो हमें समझ नहीं आती जो हमारे समझ से बहार होती है तो हम सेंटर में आजाते हैं समझ ही नहीं आ रही क्या करें, कुछ करने को हाई नहीं अगर आपको समझ आ गई, समझ कहा आएगी, अगर memory में कोई चीज पड़ी हुई है और आपको समझ आ गई, तो आप एकदम से उसमें language में convert कर दोगे आपने एक truck की आवाज सुनी, for example, भाहर से और आपको उसना ही दे गई, तो आप क्या कहोगे, अरे truck की आवाज है कुछ नहीं समझ आएगा, आप दंग हो जाओगे, आप सुन हो जाओगे जैसे आप सुन हो गई, काम हो गया, आप center में आगए आप चीज़ें जैसी हैं, वैसी आपको दिखने लग जाएगे इसको अगर मैं आपको थोड़ा सा टेकनिकली बताओं, फिर उसके आगे और आपको क्या करना है बस एक चीज़ चोटी सी रह गई है, कि जो भी आवाजे आएंगी ना, उसको right side से सुनना है मतलब अपने right side से सुनना है, हो सकता है आपको left side से भी आरी हो, बट that is okay दीरे दीरे आपको उस आवाज को, अपने ध्यान को यहाँ पर लियाना, right side में, automatically वो आवाज आपको right side से आने लग जाएगे और जैसे-जैसे आप meditation में और गहरे जाते चले जाओगे, अंदर जाओगे, तो इस सारी आवाजे सेंटर में जाएगे दीरे दीरे अनहत नाज, अनहत मतलब जिसकी कोई हदे नहीं, बिना किसी आहट के, जिसमें कोई आहट नहीं है For example, एक आथ की ताली, आपने दो आथ की ताली सुनी होगी, कि उसकी आवाज कैसी होती है, सोचो एक आथ की ताली, कैसी होगी उसकी आवाज? वो सन्नाटे की आवाज है, उस आवाज को आपको सुनना है, सुन क्यों नहीं पारे उस आवाज को? अगर उस आवाज को माइंड ने सुन लिया, तो माइंड खुद को पहचान जाएगा, आरे मैं यही हूँ एक मिनिट में माइंड अपने आपको देखेगा, और सब कुछ खेल समझ आता चला जाएगा माइंड अपने आप शान्त हो जाएगा, माइंड शान्त होगे, आप आप अटोमाटिकली सेंटर में आ जाओगे कुछ करने को नहीं रह जाएगा, लेकिन सुन क्यों नहीं पारे? बीच में शोर है, बहुत शोर है, जब हम बोलते हैं तो शोर होता है, सुनते हैं तो शोर होता है, तीसरे तरह का शोर हो और है, उससे पहले मैं आपको बता तो इन दोनों शोरों के लिए क्या किया है, नंबर एक, मेडिटेशन के टाइम पर आप बोलने ही रहें, नंबर द का शोर है जिसको खतम करना है जो हर मेडिटेशन का लास्ट गोल है या मोस्ट इंपॉर्टन गोल है वो क्या है कि हम अपने अंदर ही अंदर कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं कभी नोट किया है नॉन स्टॉप इसलिए स्ट्रेस हो रहा है फॉर एक्जामपल आप यहां बैठे हुए हो और में 24 गंटे आपके कान में आ कर के कुछ बोलता रहा हुआ अरे क्या हुआ वो किया क्या है अरे वो कही रहना जाए अरे उसकी लास्ट डेट अगई है अरे वहां पर वो बच्चों को वहां भी लेने जाना है यह दिक्कत हो ए यह ना हो जाए, औरे वो ना हो जाए एन राइट ब्रेन, दोनों आपस में connected हैं, लेकिन दोनों के functions अलग-अलग हैं, इसको logical brain बोलते हैं, इसको intuitive brain बोलते हैं, जहां intuition चलती है, आपका contact हुआ किसी चीज के साथ में, चाहे वो thought के साथ में हुआ, चाहे मेरे साथ में हुआ, जैसे ही हुआ, आपका आवाज आई, आपने immediately यहां पे conversation शुरू हो गई, अरे ट्रक की आवाज है, जैसी यह picture देखी, अरे कितनी खराब picture है, कोई बद्बू आई, अरे बड़ी गंदी smell है, कोई अची smell आई, अरे वाह, कितनी अची smell आ रही है, होता ऐसा, अंदर conversation शुरू हो जाती है, बातचीत शुरू हो जाती है, जैसी अंदर बातचीत शुरू हो जाती है, इस बातचीत को किसी तरीके से बंद करता है, अब scientifically उसका क्या तरीका है, जिस आवाज को आप right side से सुनते हो, उसकी processing हमारी left side की brain करती है, मनलब जो left side की brain है, वो right side के सारे functions को चलाती है, और जो right side की brain है वो left side के सारे functions को चलाती है, इससे होगा क्या, इस पूरी की पूरी process से scientifically, जैसी आपने right side से किसी भी आवाज को सुना, और एक ऐसी आवाज को, तो अब अगर मैंने right side से आपको एक ऐसी आवाज सुना दी जिसको आप आ लोड़ी जानते हो, for example, मैंने यहाँ पर बोलना शुरू कर दिया, कोई भी ऐसा नाम जिसकी एक form बनी होई आपके mind में, राम, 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 तो क्या होगा, राम की इमेज बन जाएगी, जैसी राम की इमेज बन जाएगी, क्या होगा, यहाँ पर बात्ची चुरू हो जाएगी, कि राम भगवान जय हो जय हो जय हो जय हो जय हो, कोई बुराई नहीं हो उसमें, बढ़ बात्ची चुरू हो जाएगी, हे भगवान ये करो वो करो वो करो शुरू हो गई बाची जैसी बाची चुरू हो गई आप यहां से अट गए इन आवाजों को आप मेंसे कोई नहीं जानता कोई नहीं जानता आपके बहुत पास है लेकिन फिर भी इतना दूर है यहां से निकल रहे हैं लेकिन कभी ध्यान ही नहीं दिया, ध्यान दोगा, तो एक सेगड में सुनाई दे जाएगी, जैसी सुनाई देगी, mind blank हो जाएगा, इदर वाले mind को कुछ नहीं पता क्या है, बस ये पता है कि आवाज आ रही है, वो alert हो गिया, इदर वाले mind को कुछ नहीं पता कि मैं क्या बोलूँ ये side जो है वो heart से connected है दिल बढ़ा होने लग जाएगा और mind छोटा होने लग जाएगा दीरे-दीरे mind zero हो जाएगा heart बढ़ा होते हो जाएगा और सारा खेल दिल का है सारा प्यार यहाँ है compassion यहाँ है creativity यहाँ है सब कुछ यहाँ है peace of mind यहाँ है जिसके बारे में वो कुछ नहीं जानता और सोचो अगर वो कुछ ऐसा हो जिसके बारे में आप चाहो भी तो जिंदिगी में कभी जानी ना पाओ तो क्या होगा हमेशा के लिए mind शानता है समझेंगे अब उससे connection बन रहा है जो मैंने कहा था interesting है कुछ नया है boring नहीं है केकफि कुछ नया है exciting है के रोज कुछ नया है ऐसी एक अवाज नहीं है पूरा-पूरा music है और हो पूरा संगीत है एक सुर है अंदर एक ऐसी दुनिया है जिसके बारे में आप सोच मिना सकते जब वो सुनाई देने लग जागा आपको, धीरे धीरे आगे भढ़ने लगजाओगे, और आगे कैसे भढ़ना है? सबसे पहले सांसो को पकड़ा, जो सबसे वो है, फिर उसके बाद में इसको पकड़ा, अपनी हार्ट-बीट को पकड़ा, उसको छोड़ा उसके बाद में और पतली अवाज देखी, कौन से आ रही है फिर और वहाँ से दूसरी और उससे पतली अवाज फिर और पतली, फिर और पतली, फिर और पतली एक दिन आप एक ऐसी अवाज पर पहुच जाओगे जिसके आगे और कुछ तई है उसको छोड़ा तो आप भी छूट गए आप भी नहीं हो गए इसी आवाज को ओम बोलते है वो ओम की आवाज है सारे वेद ओम में से निकले है इसको बोलते हैं तो essence of all वेद इसलाम में जो सूफी लोग हैं सूफियों कि अगर आप कभी भी गाना सुनोगे ओम ए यू एम इसके बीच में क्या आया यू यू को अप कैसे बोलोगे वू कोई फर्क है इसलाम भी वोही कह रहा है सूफी वोही कह रहे है जो हिंदु कह रहे है बाइबल में भी कहा गया है इस पूरी दुनिया में तब एक शब था शब्द था शुरुवात में सोचो शुरू में शब्द कैसे हो सकता है सोचो जब कुछ रही था इस पूरी दुनिया में तब एक शब्द था इसी शब्द को हिंदी में भगवत गीता में क्या बोलते है अक्षर अक्षर मतलब कि अक्षर इंपरिशेबल जिसको मारा ना जा सके अक्षर अक्षर योग का पूरा पूरा एक चैप्टर है जिसके अंदर बिल्कुल क्लियर तरीके से बताया गया है कि अक्षर क्या है जहां क्रिशन भगवान इशारा कर रहे हैं उसकी तरफ वो जीजस है वो क्राइस्ट है कुछ भी बोलते रहो क्या फर्क परता है कुछ भी बोलते रहो सब उसी के नाम है उसी एक के नाम है इसी को नानक जी क्या बोलते है अपना एक उनकार बोलते है एक उनकार का मतलब क्या है कभी सोचा एक ओम का जो आकार है वो ही सत्य है, बागी सब असत्य है और ओम क्या है? निराकार है यही है तो सब एक ही चीज की बात कर रहे हैं, अलग अलग तरह से कर रहे हैं, अलग अलग तरह से बट मैं आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ एग है यक आप घूम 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 करके नहीं तक पहुंचो, एग है लास्त में, आप सीधा खठ करके यहांपे पहुंचो. इसको सुनाई देना होगा, सुनाई किसको देगा जिसका मन साफ होता चला جाएगा, जिसके मन में जितना शोर होगा उसको उतना ही टाइम लगेगा इस ओम को सुनने में मतलब कि आप इसको जितना सुनने की कोशिश करोगे उतना ही लेट सुना ही देगा क्लियर हो रहा है? जितना सुनने की कोशिश करोगे उतना ही लेट सुना ही देगा जितना नहीं कोशिश कर रहे हैं, बैठ गए, सुना ही देने लग जाएगा आप कुछ मत करो, कान में लगा करके अराम से बैठ जाओ मत सुनो, बोलो कि मैं नहीं सुनना चाहता, तब भी सुना ही देगा clear हो रहा है यह हमारे सुनने की capability ही ऐसी है जो हमारी body का organ सबसे पहले काम करना शुरू करता है मतला यह काम अप आज से नहीं कर रहे हैं जब आप पैदा भी नहीं हो यह तब से गर रहे हो तब से हम सुनना शुरू कर देते हैं यह organ हमारा सबसे पहले develop होता है सुनने का, यह वाला जो है अंदर का और सबसे लास्ट में ये छोड़ता है इसलिए कहते हैं कि जब एक आद्मी जा रहा होता है उसके कान में जा करके राइट साइड बे कान में दीरे से बोलो राम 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 क्यों बोलते हैं किसी ने सोचा इसलिए इसलिए लेवल अप्रेयर जिसकी मैं बात कर रहा हूँ प्रेयर हम क्या समझ रहे हैं कि हम चुप हो गए जा कर के मंदिर में हाथ जोड़ कर के बैठ गए और अपनी इधर लेफ्ट ब्रेन को एक्टिव कर लिए मैं आपको साइंटिफिकली बताता हूं लेफ ब्रेन को अपने एक्टिव कर लिए और हम बगवान से कुछ और कुछ मांग रहे है यही समझते हैं प्रेयर जैसे मैं बच्पन में करता था मैं को प्रेयर अभी तक रटी हुई है जब मैं बच्पन में में को सिखाई थी कि हे बगवान मुझे बल दो, बुद्धी दो, आयूदो, मैं खुब अच्छा लगा बनू, पढ़ाई में भी उशार बने अभी तक रटी हुई है यह प्रेयर इसको हम प्रेयर समझ रहें अरे ना भाई यह प्रेयर नहीं है यह प्रेयर नहीं है highest form of prayer क्या है जब आप कुछ भी नहीं बोल रहें ना मू से ना मैट से आप अपने आपको पूरी तरीके से surrender कर दो तब जो होगा वो prayer है तो कि जो आपको सुन रहा है वो कहीं बाहर नहीं है आपके अंदर ही है जैसे ही उससे कुछ मांगोगे आप उससे दूर हो जाओगे उससे कुछ मत मांगो वो सब जानता है उसको सब पता है उससे कुछ होगा नहीं कुछ मत मांगो सब कुछ मिल जाएगा ये meditation है मतलब कि कुछ करना ही नहीं है अगर कभी experiment करना हो कभी experiment करना हो या खेलना हो, क्योंकि मैंने गहा आना यह जड़ सीरिसली मतलो हुं, खेलो, खेलना हो, खेलने का तरीका पता हूं, बोलो, मुरे अधरीटेशन नहीं करना, मन में, मतलब, यह अधरीटेशन क्या है, सुनने ही तो है, अब क्या रचे डिये हो, कि मुझे नहीं सुनना, करो कोशिश, ना सुनने की, तब भी सुना ही देगा, यह खेल है, ध्यान बाहर जा रहा है, ले जाओ बाहर, एक्सपरिमेंट करो, देखो क्या होगा, ध्यान बाहर गया, जैसे ही आप इन अंदर की आवाजों को पहचान लोगे, यह आवाज अपनी तरफ आपका ध्यान खीच लेगी, आपको ध्यान यहान लाना नहीं पड़ेगा दीरे-दीरे, जैसे ऐसे आप मेडिटेशन में गहरे यह भी, मतलब हजारो चीजसे कर सकते हो, बिना किसी एक भी चीज से, अटैच हुए है, आप कुछ भी पास सकते हो, कोई चीज भी इंपॉसिबल नहीं क्योंकि कोई चीज आपके बाहर है ही नहीं, और कुछ भी खो सकते हो, क्योंकि खोने के बाद भी, जिसको पाओ गे, है ही नहीं कानों में वो लगा लेते हैं देखो इसको पहले अच्छे से आपको रोल करना है जैसे हम निउस पेपर के साथ आपने कही लगा होगा ऐसे फाल करके ऐसे ऐसे रोल किया होगा ऐसे ऐसे रोल करना है और फिर रोल करके कान के पास ले जा करके और फिर इसको अंदर इंसर्ट करना है और यहां पीछे से इसको दबा करके रखना है कम से कम 10 सेकिंड तक उससे क्या होगा यह अंदर ओपन अप हो जाएगा अगर आप इसको इंसर्ट करेंगे तो यह नहीं होगा तो अब हम क्या करने वाले हैं बीस मिनिट के लिए अराम से बैठ करके पहले 10 ब्रेट्स होंगी उल्टी गिंती किनेंगे जीरो तक खतम उसके बाद में ब्रीधिंग को नॉर्मल कर दिया और जो सुनाई दे रहा है अंदर से पस उसको सुनना है बाहर से अधर कोई आवाज आई भी किसी के खांसने की आवाज आई या किसी तरह की कोई आवाज आई ध्यान जाता है जाने दो आप देखना अपने आप अंदर आजाएगा करने की कोशिशिश मत करो अपने आप भी ध्यान भाहर गया कहांसी की तरफ अपने आप आजाएगा जितना आप उससे इरिटेट होगे उतना ही वह आपको तंकरेगा थौट्स आये कोई बात नहीं आने दो अपने आप वो आवाज आपकी अध्यान आपकी तरफ खीच लेगी अपने आप यहां ले आएगी आपको यहाली लाइट साफ बंद करवादू अब आप बताएए मिरको आपका लोग को क्या क्या एक्सपीरिंस रहाएब सबसे पहले तो कितने लोगों को सांसों के और दिल की धड़कन के अलावा कोई और आवाज भी सुनाई थी यहां लगाना पड़ा था उसकी तरह यहां बार-बार ध्यान खीच रहे थे आप मेडिटेशन कर नहीं रहे थे आप मेडिटेशन कर नहीं रहे थे आटमाइटिकली यह और आथा सब कुछ बाकी सब आवाजे बंद होगे थी मैं आपको तीनों स्टेजिस बता जेता हूं क यहां है इसकी पहली है कि जब कोई नहीं आ रहे तो ब्रेट तो ही ब्रेट भी तो आपके अंदर ही है ना यह भी उसी की आवाज है कि सांसे निकल कहां से रही है कभी सोचा है सांसे कहां से आ रही है कहां जा रही है अगर आपके अंदर से में सांसे निकाल लूं पांच मि सांसे उसका थोड़ा सा बड़ा रूप है जिसको आप अनाम से सुन पा रहे हैं बाकी छोटे-छोटे हैं जो सुनना शुरू करेंगे दिर दिर सुनाई देगा जब तक कुछ नहीं सुनाई दे रहा सांसों को सुनना है इसके साथ में अपने आपको जोड़ करके रखो नहीं भी जोड़ना थोट्स के साथ में जाने दो जहां ध्यान दा रहा है जाने दो बाहर की आवास पर जाने दो अपने आप यांदर की आवास आपको खीच लेगी इसमें इतनी पावर है इतनी ज्यादा इसके अंदर अट्राक्शन है यह अपनी तरफ खीच लेगी आपको जिसको इसके आगे की कोई अवास सुनाई दी जैसे कोई बता रहा है किसी को जिंगूर की सुनाई दी कितने लोगों दी? जिंगूर की अवास सुनाई दी उससे एक और कम पी आवाज में हाँ, एक्जाक्ली, जैसे एक लाइट ऐसे होती है ना, बुच्छती है, जलती है, जैसे तारे हम देखते हैं आस्मान में, तारे कैसे लगते हैं, अगर ध्यान से आप देखोगे, ऐसे लगता है, जल रहे हैं, बुच रहे हैं, जल रहे हैं, तारों के जैसी होगी बीच-बीच में आईगी, जाएगी और कई बार किया होगा आप सांसों के बाद में एक आवाज आपको सुनाई दी जिंगॐर की उसके बाद में और पतली है आएगी वो आई और एकदम से चले गी और जिंगॐर की आगई उसके अंदर से आपको जहलक दिखी ठीक है तो अभी आपको उस आवास को नहीं पगड़ना पहले जिंगुर की आवाद में गड़ना है जब आप इसमें गड़ गए थोड़ी देर के लिए अच्छे तरीके से आपको बिल्कु क्लियर सुनाई दे गई तब इसके साथ में ही आपको एक और आवास सुनाई देगी जो हलकी सी दे रही होगी तो अपने ध्यान को जिंगुर से अटा दो वहाँ ले जाओ फिर वहाँ से अटा दो और आगे ले जाओ फिर और आगे फिर और आगे फिर और आगे एक confession है which is very important लोग ये तो बता देते हैं कि meditation सबको करना चाहिए हर चीज़ का plus minus होता है तो meditation का भी एक plus minus है तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि meditation का minus क्या है meditation सिरफ एक tool है एक हतियार है वहाँ पहुचने का या ये कहो कि एक नाव है जो आपको पार लगा देगी लेकिन अगर आपने उस पार होने के बाद में उस नाव को नहीं छोड़ा तो उसका कोई इलाज नहीं है एक दिन ऐसा आएगा जब आगे बढ़ते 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 meditation आप करोगे नहीं meditation अपने आपी छूट जाएगी उस समय जब वो छूट रही हो तो पकड़ने की कोशिश मत करना लालच मत करना कि अब मुझे ये दिख जाए वो दिख जाए वो दिख जाए कोई अंत नहीं है जब इसको जान लिया तो बस यहाँ पर गढ़ना है दूसरा confession which is again very very important हो सकता है आप मेंसे कुछ लोगों का काम ऐसा होगा जो और मैं इसको मजाख में नहीं बोल रहा हूँ कि हो सकता है आपका काम ऐसा हो जहाँ पर के बिना गुस्से के बिना गुस्सा किये आप काम करी नहीं सकते ऐसे भी कुछ लोग हैं और जब मैंने उनकी प्रॉब्लम को समझा तो मैंने तो मेरे को तो वो समझ नहीं आई लेकिन मुझे लगा कि नहीं यार शायद वो बंद अपनी जगे अपर ठीक है जैसे मेरे एक अंकल है मैंने उनसे पूछा मैंने गुष्जा अप हमेशा गुष्य में क्यों रहते हो यूकि मैं अब्सर्व करता रहता हूं लोगों को तो उनकी जो आखे हैं आईब्रोस हैं वो हमेशा ऐसे रहती है और बात-बात पर जैसी कोई बात ऐसी मेरे मुझे निकलती है जो उनको ठीक नहीं लगती, तो उनकी नाप फूलने लग जाती है हसतो है, मैंने उनको कभी देखा नहीं तो इस तरह के expressions देख करके, मैंने उनको पूछा मैंने का कि अंकल चक्कर क्या है, आप हमेशा गुसे में क्यो रहते हो कहते हैं, बेटा मेरा काम ही ऐसा है मेरी आदत होगा, मिरा काम ही ऐसा है अगर मैं गुसा ना करूँ अपने आदमियों पर उनकी factory है कहते हैं कर अगर मैं गुसा ना करूँ उनको अपने आदमियों पे छार गालिया ना दू उनको और पिं करके उननों दो-चार गालिया दी जब तक उन उन डैज डैश को ये ना किया जाए तब तक कोई काम करके राजी नहीं है हो सकता है वो अपनी जगे ठीक हो और अगर आपको भी ऐसा लगता है कि बिना गुस्से के आपका काम नहीं चलने वाला आपकी फैक्टरी नहीं चलने वाली तो प्लीज भाई मेडिटेशन मत करना गुस्सा खताम हो जाएगा नहीं किया जाएगा मुझे कई वार अपने में बड़ी हसी आती है कुछ ऐसी सिचुएशन होती है जहां पर गुस्सा करना चाहिए और एक्जामपल वो फैक्टरी वाला वो जो मेरे अंकल है वो क्या करते हैं कि अगर उनकी फैक्टरी में कोई दंग से काम ना करें तो उस पर गुस्सा करते हैं उसको गालिया निकालते हैं आज मैं honestly बता रहूं मैं सिरे बोल नहीं ना अंदर तक इस बात को जानता हूँ मेरी फैक्टरी होगे नो उसमें आग भी लग जाएगी तो मुझे असी आएगी मुझे फर्क नहीं पढ़ने हाला मैं सीधा पूछे को हाँ भाई फाइबर गेट को बलाया गया कोई बसे बजालो नहीं बुझती तो चलने हो कोई नि दूसरी बैठर को घाले को है आए गा यह नहीं तो गलत आप चाहोगे भी तो आप किसी के साथ में गुश्था नहीं कर सकते तो यह हैं पहली दूसरी category है कि हो सकता है आपका काम ही ऐसा हो जहां पर आपको लोगों को जूट बोलना पड़ता या धोका देना पड़ता ऐसे बहुत काम है आज के टाइम में बहुत काम है और यहां पर भी पता नहीं ऐसे कितने लोग बैटे होंगे पर एक्जामपल जब तक आप जूट बोलोगे ही नहीं तो आपका माल बिकेगा ही नहीं और जूट भी ऐसा जिससे सामने वाले का नुकसान है एक जूट ऐसा है जिससे सामने वाले का कोई नुकसान नहीं है वो तो आप बोल लोगे वो तो मैं भी बोलता हो काई बार जिसमे आप उसके flat बेच रहे हो क्योंकि आपको commission मिलने वाला है तो अगर आप ऐसे business में होगे ऐसी line में होगे आप भूके मर जाओगे आप वो flat नहीं बेचने वाले हैं आप करी नहीं पाओगे खतम हो जाओगे आप आप जुट बोली नहीं पाओगे आप उसका बुरा कर यह नहीं पाओगे दूसी तरफ से कोई आप कर गर गर आपका भी बुरा करेगा तो आप शांती से बैठ करके उसके लिए अकेले में बैठ कर के हो सिर्ट लिए उस टाइम पे रोड़ी辉ड कर दूर दुए अपने आपे हाथ रखे, कि भगवान उसका बला करो, बला करो, बला करो, ऐसी चीजे होने लग जाएंगे आपके साथ, बड़ा जीव है सुनने में, बड़ा जीव है, लेकिन होगा, मैं अपने प्रैक्टिकल रियल लाइफ एक्ष्पियेंसे से आपको बता रहो हूँ, और कोई नहीं होता, इसको जज़ करने वाला, लेकिन अगर आपका ये काम है, तो भाई भूल करके भी, मेडिटेशन मत करना, मत करना सच बता रहा हूँ मैं, भूल के भी मत करना, मुर्गा आप काट रहे होगे ना, उसकी आखों में, अरे, एक बार अगर आपने उसकी आखों में देख लिया ना, आप रूने लग जाओगे, क्या काटोगे उसको, आप बंद कर दोगे अपनी दुकान को, भूके मर जाओगे, खाने के लिए पैसा नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं समझाएगा, क्या करोगे, ले हम क्या कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, अपनी जिंदगी में प्यार करने की कोशिश कर रहे हैं, जितनी कोशिश करोगे आप प्यार से उतना ही दूर होगे, आप प्यार बन जाओगे, बीच में आये, प्यार बन जाओगे, कोई आये तो सही आपको मारने के लिए, आपको तो भी प्यार आजाए खुटार फोगया है ऐसा ने आप अबने हपो बचाओ की नहीं बचाओ के अईसा निए उसको बचाने के लिए उसको मारोगे नहीं मारोगे लिकिन प्यार से थे पिदो नफॉरत से नहीं देरे देरे होगा क्या ऐसी स्टेज आजाईगी आपकी जब चहा करके भी आप अपने बारे में सोच ही नहीं पाऊगे और आप इस दुनिया के भले के लिए बिना बदले में कुछ भी एक्सपेक्ट किये रत्ती भर भी कुछ भी गर जाओगे चलते रहो यह जो छीज है ना जिसकी मैं बात कर रहा हूँ इसके बारे में बात करूँ म स्याँ इसरो प्द्वर काुण इसकी मैं बात करूड़ उलाभ प्रुग ön का व झाल झाल